अस्सलाम वालेकुम, my name is Salman Ansari. ये PHP सीरीज़ का लेक्चर नंबर सिक्स है और इस लेक्चर में हमने ये देखना है कि हम PHP के अंदर ग्लोबल वेरिएबल्स किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो उसके लिए मैंने एक न्यू फाइल क्रिएट कर ली है। PHP के अंदर हम दो तरह के वेरिएबल्स यूज़ करते हैं, एक कहलाते हैं लोकल वेरिएबल, एक कहलाते हैं ग्लोबल वेरिएबल्स। लोकल वेरिएबल की क्या पहचान है कि हम सिंपल डॉलर साइन लगाते हैं और वेरिएबल को कोई भी नेम देते हैं। जबकि ग्लोबल वेरिएबल जो है वो हम किस तरीके से लिखते हैं, मैं यहाँ पे एक दो लिख देता हूँ, आपको तरीका भी समझ में आ जाएगा। सबसे पहले डॉलर साइन, उसके बाद अंडरस्कोर, और जो भी हमारे ग्लोबल वेरिएबल का नाम होता है उसे हम हमेशा कैपिटल लेटर्स में ही लिखते हैं। उसके बाद हम इस तरीके से ब्रैकेट को यूज़ करते हैं। तो ये हमारे पास एक तरीका है ग्लोबल वेरिएबल को लिखने का। यहाँ पे मैं कुछ वेरिएबल्स लिख देता हूँ। लोकल वेरिएबल ग्लोबल वेरिएबल में आपको यहाँ से फ़र्क समझ में आ जाएगा। लोकल वेरिएबल जब भी हमने क्रिएट किया उसे हम अपनी मर्ज़ी की जगह पे यूज़ कर सकते हैं, जो उससे हमने काम लेना होता है। लेकिन ग्लोबल वेरिएबल जो हैं वो पाँच से छः सात जो हैं उनका स्पेसिफिक काम है, उसके अलावा उनसे हम कोई काम नहीं ले सकते। तो पहले मैं उनका नाम लिख देता हूँ, फिर उनमें एक से दो जो आज हैं उनको हमने डिस्कस करना है। तो ये हमारे पास कुछ ग्लोबल वेरिएबल्स हैं। हम स्टार्ट करेंगे GET और POST के मेथड से। इसे हम form handling भी बोलते हैं। तो उसके लिए मैं इसे रिमूव कर रहा हूँ। अब आ जाते हैं कि ये GET और POST हैं क्या चीज़, इसके बारे में बता देता हूँ। हम अपना H T M L C S S में फॉर्म क्रिएट करते हैं या बूटस्ट्रैप में फॉर्म क्रिएट करते हैं। अब हम बात करें डेवलपमेंट की तरफ, तो हमने अपने फॉर्म से लिए हुए डाटा को डेटाबेस में इंसर्ट करना है या फॉर्म वहाँ से रिट्रीव करना है। अब हम क्या बात कर रहे हैं कि फॉर्म जो हमने लिया हुआ है वहाँ से फॉर्म की वैल्यूज़ लेने के बाद उसे डेटाबेस में किस तरह से ले जाएंगे। जो हम H T M L C S में एक फॉर्म बनाते हैं, जो कुछ उस पर अपना डाटा पुट करते हैं, वो वहाँ फॉर्म से लेके डेटाबेस तक पहुँचाना है। तो फॉर्म से वैल्यूज़ लेके डेटाबेस तक ले जाने के लिए दो मेथड्स यूज़ होते हैं। दो मेथड्स GET और POST हैं। अब इन दोनों में क्या फ़र्क है इसके बारे में बता देता हूँ। थोड़े से पहले स्टार्ट में बता देता हूँ ये है क्या चीज़, फिर आगे जब हम इसे करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे तो ज़्यादा आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। GET में क्या होता है और POST में क्या होता है मैं आपको सिक्योरिटी वाइज थोड़ा सा आसान तरीके से समझा देता हूँ कि सपोज़ अगर हम GET यूज़ करते हैं तो GET का जो मेथड है वो फॉर्म से वैल्यूज़ लेके सबको दिखाता है और उसके बाद डेटाबेस में इंसर्ट करता है। जबकि जो हमारा POST का मेथड है वो फॉर्म से वैल्यूज़ लेके खुफिया तौर पे एक वेरिएबल में डालता है और फिर डेटाबेस में इंसर्ट करता है। ये हम किस तरीके से कर रहे हैं ये अब दिखा देता हूँ आपको। तो मैं एक छोटा सा फॉर्म क्रिएट कर लेता हूँ, उससे उसकी वैल्यूज़ को पिक कर लेंगे।
यहाँ पे हमने एक सिंपल सा फॉर्म क्रिएट कर लिए और जब भी हम PHP के अंदर फॉर्म बनाएंगे तो यहाँ पे हम फॉर्म को दो एट्रीब्यूट्स देंगे, एक एक्शन के नेम से और एक मेथड के नेम से। अब ये एक्शन और मेथड क्या चीज़ें हैं इसके बारे में बता देता हूँ। एक्शन के अंदर हम उस पेज का नाम देते हैं जहाँ पे ये सारा प्रोसेस होता है। मीन्स कि अगर मैं फॉर्म फिल करने के बाद सबमिट के बटन पे क्लिक करता हूँ तो मेरे पूरे फॉर्म का डाटा किस पेज पे चला जाता है, यहाँ पे हम उस पेज का नाम लिखते हैं। अगर हमें PHP का सारा काम इसी पेज पे करना है तो यहाँ हम इसी पेज का नाम दे देंगे या फिर इसे एम्प्टी छोड़ देंगे। मैं इसी पेज में कर रहा हूँ तो मैं इसे अभी एम्प्टी छोड़ रहा हूँ। और यहाँ मेथड में हम GET या POST यूज़ करेंगे। अभी जो हम बात कर रहे थे कि हम दो मेथड यूज़ कर रहे हैं, पहले मैं GET यूज़ करता हूँ फिर उसके बाद POST पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे मैं GET लिख देता हूँ। इतना करने के बाद मैं इस पेज को रन करता हूँ। ये हमारे पास कुछ फॉर्म आ गया, एक टेक्स्ट बॉक्स है और नीचे बटन है। अब हमने क्या करना है, इस फॉर्म के अंदर जो भी चीज़ें, जो भी एलिमेंट्स हमने पुट किए हैं, जो भी फील्ड्स हमने पुट किए हैं, सबको एक नेम का एट्रीब्यूट दे देंगे। यहाँ पे मैं इस टेक्स्ट बॉक्स को भी एक नेम का एट्रीब्यूट दे देता हूँ और यहाँ बटन को भी। और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, सपोज इसको नेम दे दिया यूज़र नेम और इसको नेम दे दिया बी टी एन। अभी हम इसे नेम क्यों दे रहे हैं इस बात पे आ जाते हैं। इस नेम के थ्रू हम PHP के अंदर इन टेक्स्ट बॉक्स की वैल्यूज़ को कॉल करेंगे। तो हम पहले GET यूज़ करते हैं और फिर POST पे आ जाएंगे। यहाँ पे मैं PHP के अंदर सबसे पहले एक वेरिएबल बना रहा हूँ किसी भी नाम से, इसको मैं यूज़र नेम से लिख देता हूँ। और इसके अंदर अब मैं GET मेथड से इस टेक्स्ट बॉक्स की वैल्यू को पिक करूंगा। अभी हम बात कर रहे थे GET मेथड और POST मेथड जो हैं ये फॉर्म से वैल्यूज़ को पिक करने के लिए यूज़ होते हैं। तो यहाँ पे क्या है, ये जो हमारा टेक्स्ट बॉक्स है इसकी जो हमने ये वैल्यू दी हुई है, ये जो हमने इसे नेम पुट की है, मैं नेम यहाँ से कॉपी करता हूँ और यहाँ पे जाके पेस्ट कर दूंगा। अब इस टेक्स्ट बॉक्स की वैल्यू इस GET मेथड से उठ के इस वेरिएबल में आ रही है। मैं यहाँ पे इको भी करवा देता हूँ। आप यहाँ नीचे भी इको कर सकते हैं, उसके साथ भी इको करा सकते हैं। इसको रन करता हूँ, यहाँ पे हमारे पास एक एरर भी आएगा। ये देखें अभी हमारे पास एक एरर है, इसे अभी थोड़ी देर के लिए इग्नोर करेंगे, बताता हूँ ये किस तरीके से हम सॉल्व कर सकते हैं। अब यहाँ टेक्स्ट बॉक्स में मैं कुछ पुट करता हूँ तो यहाँ पे हमारे पास ये नीचे वैल्यू आ गई। तो ये क्या हुआ, हमने इस फॉर्म में कुछ ना कुछ पुट करने के बाद इस बटन पे क्लिक किया, तो ये क्लिक करने के बाद ये वैल्यू इस वेरिएबल में आ गई और साथ ही हमने इसे इको करवा दिया। मैं अगेन इसे टेस्ट करता हूँ।
तो ये आप देख सकते हैं हमारे पास ये वैल्यू नीचे इको हो रही है। अब हमने इस चीज़ को सॉल्व करना है कि जो हमारे पास जो एरर आ रहा है इसे हम ख़त्म किस तरीके से कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम एक कंडीशन लगा देंगे जिससे ये प्रॉब्लम बड़ा आसान तरीके से सॉल्व हो जाएगा कि अगर हम यहाँ पे कुछ टेक्स्ट बॉक्स में लिखने के बाद इस सबमिट के बटन पे क्लिक करेंगे तब ही हमारे पास ये वैल्यू नीचे आनी चाहिए। मीन्स कि अभी ये एरर दे रहा है कि हमारे पास यूज़र नेम के अंदर कोई वैल्यू नहीं आ रही जो आप इको करा रहे हैं। तो सारी सी बात है, हम कुछ अभी पुट ही नहीं कर रहे, कुछ लिख ही नहीं रहे, तब ये एरर हमें दे रहा है। कुछ लिखने के बाद जब हम इसे सबमिट पे क्लिक करते हैं तो ये एरर ख़त्म हो जाता है। तो इसी चीज़ को हमने सेट करना है कि जब हम टेक्स्ट बॉक्स पे लिखने के बाद बटन पे क्लिक करेंगे तब ही हमारे पास वो नीचे वैल्यू इको हो वरना ना हो। तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, जब भी अगर मगर की कंडीशन आएगी, याद रखिएगा हम if else का यूज़ ज़्यादातर वहीं पे करते हैं। तो यहाँ पे हम इसे if else condition में लिख लेंगे। तो ये किस तरीके से वर्क करेगा इस पर आ जाते हैं। मैं यहाँ इफ़ कंडीशन लगा रहा हूँ और PHP के अंदर एक फंक्शन यूज़ होता है जिसे बोलते हैं बिल्ट इन फंक्शन इसका है। इसके लिए हम लिखते हैं इस सेट। इस सेट का फंक्शन क्या काम करता है, ये चेक करता है कि कोई चीज़ एग्जिस्ट करती है या नहीं करती। इस पॉइंट पे इस सेट का फंक्शन ये चेक कर रहा है कि इस बटन को पे क्लिक हुआ है या नहीं हुआ। तो हम बटन को भी हमने एक नेम दिया हुआ है, GET मेथड यूज़ किया हुआ है, तो इसको हम उसी तरीके से यहाँ पे लिख देते हैं अंडरस्कोर GET, और यहाँ पे हम बटन का नाम लिख देते हैं। बटन का नाम हमने लिख दिया बी टी एन, और अब हमने ये जो नीचे इको करवाया हुआ है इसको यहाँ से मैं कट करके इस इफ़ कंडीशन में लिख देता हूँ। तो अब आपको ईजिली समझ में आ जाएगा। पेज को मैं रिफ़्रेश करता हूँ तो अब आप देख सकते हैं हमारे पास कोई एरर नहीं है। तो ये हमारे पास कंडीशन बिल्कुल ठीक हो जाती है कि जब हम कुछ लिखने के बाद इस बटन पे क्लिक करेंगे तब भी हमारे पास नीचे वैल्यू इको होगी। अब मैं कुछ लिख देता हूँ तो ये आप देख सकते हैं हमारे पास ईजिली नीचे इको हो रहा है, अब वो एरर भी ख़त्म हो गया। इसी तरह मैं एक से दो फील्ड्स और बना लेता हूँ। हमने यहाँ पे सिर्फ एक यूज़र नेम के लिए बनाई थी, मैं यहाँ पे एक और भी पुट कर देता हूँ। अब हमारे पास दो टेक्स्ट बॉक्सेस हो गए हैं, तो नीचे मैं एक पासवर्ड के लिए भी बना लेता हूँ। ये वेरिएबल का नाम आप कोई भी दे सकते हैं, इसको भी मैं इको करवा देता हूँ। तो अगर मैं इसे अगेन चेक करूँगा, ये हमारे पास दो टेक्स्ट बॉक्सेस आ गए। मैं यहाँ पे कुछ पुट करता हूँ और सबमिट करने पे ये दोनों वैल्यूज़ हमारे पास नीचे ये इको हो जाती हैं। अब आ जाती है बात हमारे पास जो हम GET और POST की बात कर रहे हैं। GET और POST में क्या फ़र्क है? हमने GET में अभी बात की थी कि जो भी हम पुट करते हैं वो सबको दिखाता है और फिर डेटाबेस में जाता है। तो ये आपके पास थोड़ी सी एग्जांपल होगी। अगर आप यहाँ यूआरएल में देखें तो जो भी हमने पुट किया है टेक्स्ट बॉक्सेस के अंदर वो यहाँ यूआरएल में शो हो रहा है।
तो इस रीज़न की वजह से हम GET मेथड को ज़्यादा सिक्योर नहीं कहते। अगर इसकी जगह मैं आप POST यूज़ करता हूँ तो आपको थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा इन दोनों में डिफरेंस क्या है। तो यहाँ जो हमने GET यूज़ किया था, यहाँ पे जहाँ जहाँ GET मेथड यूज़ हो रहा है मैं उसको POST कर देता हूँ। यहाँ भी मैं इसे POST कर दूँगा, यहाँ भी मैं अगेन इस पेज को रिफ़्रेश करता हूँ। तो अब मैं जो पुट करूँगा वो आप देख सकते हैं, जो भी हमने पुट किया वो नीचे हमारे पास इको तो होगा, लेकिन अब यूआरएल में हमारे पास कुछ भी शो नहीं होगा। तो इन दोनों में सिर्फ इतना सा डिफरेंस है GET और POST के अंदर हमारे पास सिर्फ और सिर्फ सिक्योरिटी रीजंस की वजह से। स्पेशली हमारे पास जब बैंक की इंफॉर्मेशन होती है, पर्सनल इन्फॉर्मेशन होती है, पर्सनल इन्फॉर्मेशन के साथ जो हमारे सी एन आई सी के नंबर्स होते हैं, इन सब चीज़ों को हम हमेशा POST मेथड से ही लेते हैं। अगर एज ए डेवलपर बात करूँ तो POST मेथड को यूज़ करना ज़्यादा अच्छा रहता है। तो यहाँ पे हमारे पास ये बिल्कुल ईजी से क्लियर हो जाएगा कि हम टेक्स्ट बॉक्स से वैल्यूज़ लेने के लिए अब GET या POST मेथड दोनों यूज़ कर सकते हैं। आपने इसकी प्रैक्टिस करनी है, फिर हम इसको यहीं से आगे फर्दर कंटिन्यू कर सकते हैं। नेक्स्ट लेक्चर जो होगा वो इसी POST मेथड या GET मेथड को यूज़ करके हमने लास्ट लेक्चर में if else conditions की थी, उसी कुछ प्रैक्टिस करनी है, कुछ क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। तो ये दोनों चीज़ों आपके पे प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आपके लिए बड़ा फ़ायदा हो जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़।